अक्सर हम देखते हैं कि जब दूर दराज जगहों की बात होती है तो वहाँ के बच्चे चाहते हैं कि हम बाहर जाके एजुकेशन लें, और नोएडा आपको पता है कि बहुत बड़ा हब बन चुका है एजुकेशन के लिए। लेकिन जेवर से, जेवर के लोग कितना इन कॉलेजेस में पहुंच रही हैं, क्या आपको नजर आ रहा है इस वक्त स्थिति में?
अगर हम बात करें तो बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ वहाँ स्थापित होने जा रही हैं, जैसे एक साउथ से नरसी मोजी यूनिवर्सिटी है और दूसरा गलगोटिया यूनिवर्सिटी जो प्रतिष्ठित संस्थान है हमारे यहाँ का, वो भी जेवर विधानसभा में ही है।
हम्म। हम्म।
नोएडा इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी भी जेवर विधानसभा में है। तो ये तीन ऐसे मैंने आपको संस्थान बताए जहाँ जिनकी कैपेसिटी बहुत है और मेरे क्षेत्र के लोग जो उच्च शिक्षा लेना चाहते हैं वो इन संस्थानों के माध्यम से अपनी प्रतिभा को निखारते हैं। लेकिन मेरा प्रयास है कि वो बच्चे जो महंगे संस्थानों में नहीं जा सकते या आर्थिक तंगी है उन लोगों के घरों में, तो ऐसे लोगों के लिए हम ये राजकीय डिग्री कॉलेज लाएं।
हम्म।
जैसे मैं आपको अभी बताया कि जेवर में जो हमारा बन चुका है एक डिग्री कॉलेज एनसीआर का कैंपस है चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी का, आप ये देखिए कि हम उसमें जो कोर्सेज लाएं वो फिल्म एक्टिंग का कोर्सेज लाएं, उसमें फैशन डिजाइनिंग के हम लोग कोर्सेज ला रहे हैं, क्योंकि हमारा मकसद है सिविल एविएशन का कोर्सेज हम लोग ला रहे हैं, क्योंकि हम ये देख रहे हैं कि एयरपोर्ट वहाँ बनने जा रहा है, अपैरल पार्क वहाँ बनने जा रहा है, फिल्म सिटी वहाँ बनने जा रही है।
हम्म।
तो जब तक इन सबकी स्थापना हो उससे पहले ही हम बच्चों की एक ऐसी फौज तैयार कर दें, ट्रेंड फौज, जिन्हें रोजगार मिलने में कोई दिक्कत ना हो। और पॉजिटिव नज़रिए के साथ जेवर क्षेत्र का नौजवान भी आज बहुत ज़्यादा आशान्वित है। आपने देखा होगा कि यह वही क्षेत्र था जहां दो इंच जमीन के लिए गोलियां चलती थीं, आज वहां के लोग आगे बढ़कर उत्तर प्रदेश के विकास की गाथा लिख रहे हैं।
हम्म।
तो यह एक बदलाव है और यह प्रदेश योगी आदित्यनाथ जी के नेतृत्व में उस बदलाव की ओर बढ़ चुका है जहां यह इस प्रदेश को नंबर एक पर ले जाएगा देश में, और हम पूरे देश की इकोनॉमी का एक माध्यम बनेंगे और जेवर उसका पहिया होगा, ऐसा मेरा मानना है।
अभी आपने जिक्र किया कुछ यूनिवर्सिटीज का, और ये अच्छी बात है कि जेवर को आप इतना डेवलप करने वाली हैं और आगे इतने सारे ऑप्शंस खुलने वाले हैं। लेकिन मैं इस वक्त करंट सिचुएशन की अगर आपसे बात करूं, हालिया मैं बोटानिकल पे थी, वहां से कैब्स जाती हैं, आपको पता होगा वहां की यूनिवर्सिटीज के लिए, गलगोटिया या फिर आसपास बहुत सारी यूनिवर्सिटीज है। उसमें अक्सर ये देखने को मिलता है, बच्चों की ये शिकायत रहती है कि हमें अभी करंट सिचुएशन में हमारे पास व्हीकल्स, क्योंकि अभी बच्चे पढ़ने वाले अपनी गाड़ियां तो बहुत लोगों, कम लोगों के पास होती है, और आपको पता है कि जेवर गलगोटिया पढ़ने के लिए दिल्ली से भी बच्चे आते हैं, ट्रांसपोर्ट की दिक्कत वो सबसे बड़ी बताते हैं।
इसके लिए हमने एक खाका तैयार कर लिया और एक दो दिन में मैं आपको भी आमंत्रित करूंगा। हम पांच बसेस चलाने जा रहे हैं जो एक जेवर एयरपोर्ट से चलेगी और बाकी एक सेक्टर 22 डी से चलेगी और रबूपुरा जो हमारा कस्बा है जिसके आसपास सारा ये डेवलपमेंट हो रहा है, दो बसेस हम वहां से चलवाने जा रहे हैं।
हम्म।
तो कुल मिलाकर ये पांच बसेस का रूट हमने ऐसा बनाया है जो सारे शिक्षण संस्थानों को कवर करती हुई जाएंगी और परी चौक से होते हुए ये गाड़ियां भंगेल के माध्यम से सीधा बॉटनिकल गार्डन पहुंचेंगी। तो हमारा पूरा प्रयास है कि आने वाले पंद्रह दिन में हम उन बच्चों की शिकायत को दूर कर दें।
आपके पास भी आई थी ये शिकायत?
निश्चित तौर से मैं वहां का विधायक हूं।
क्योंकि बहुत सारी दिक्कतें यहाँ पे, बच्चे हमेशा परेशान रहते थे कि हमें कैब्स प्रोवाइड नहीं कर पा रही, कई बार कंप्लेन्स भी गई थी पुलिस के पास कि जो प्राइवेट बसेस हैं वो बहुत सारे बच्चों को एक साथ लेके जाती है और फिर खतरा बच्चों के, आपको पता ही है कि बहुत सारे एक्सीडेंट्स भी होते हैं। और आ, कुछ यूनिवर्सिटीज़ के पास मैं देखती हूँ कि आ, जो बच्चे वहाँ पे पढ़ रहे हैं वो तो ठीक है, काफ़ी अच्छे घरों से आते हैं और पढ़ाई करते हैं, लेकिन आ, कुछ ऐसे केसेस भी आते हैं जिसमें जो आप बता रहे थे लूटपाट और डकैती और हत्या तक के मामले आ रहे हैं, दूर दूर से बच्चे आते हैं और इस तरीके की चीजें वहां पे होती है। इसके लिए भी कुछ करने की जरूरत है।
नहीं, ये लूटपाट की जो घटनाएं आपने बताई मेरे संज्ञान में नहीं है। और जब से योगी आदित्यनाथ जी प्रदेश के मुख्यमंत्री बने तो इन घटनाओं में जिस तरीके से कमी आई है, इतना बड़ी आबादी का प्रदेश होने के बाद भी, जहां हम बैठे हुए हैं, आप इसी जिले का उदाहरण ले लें, उद्योग धंधे यहाँ से पलायन करने लगे थे।
हम्म। हम्म।
मैंने आपको बताया कि 2017 से पहले 35 ऐसी घटनाएं हुई जहां महिलाओं के साथ दुराचार हुए, लूट की घटनाएं हुई।
हम्म।
लेकिन मैं नहीं समझता कि आज योगी आदित्यनाथ जी के समय में किसी बदमाश की इतनी जरूरत है कि वो किसी की तरफ आंख भी उठाकर देख ले। और इस जिले से जिस तरीके से संगठित अपराध का सफाया हुआ है, वह अपने आप में कानून व्यवस्था के लिए उत्तर प्रदेश का, पूरे देश के लिए एक उदाहरण है।